धूप की वजह से आपकी स्किन पर टैनिंग हो गई है, अनइवन स्किन हो गई है, या आपकी स्किन पर डार्क पैचेस हो गए हैं, दाग धब्बे हो गए हैं, या पिंपल निकल आए हैं, या आपके चेहरे पर जलन हो रही है, तो आज की रेमेडी आपके लिए बहुत ही कारगर साबित होने वाली है। हेलो दोस्तों, मैं रेखा, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। तो फ्रेंड्स, जो रेमेडी है बहुत ही सिंपल है और जो घर के इंग्रेडिएंट है उनसे ही आप इस रेमेडी को बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
इस फेस सीरम को बनाने के लिए मैंने एक चम्मच सौंफ लिया है, क्योंकि सौंफ की तासीर ठंडी होती है, और एक चम्मच चावल लिया है। ठंडी होने की वजह से हमारी स्किन टोन को जो गर्मी की वजह से सन टैनिंग हो जाती है उसकी प्रॉब्लम को दूर करती है। चावल स्किन को लाइट और ब्राइट बनाते हैं, साथ ही स्किन को टाइट भी करते हैं। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से धो लीजिए, जो भी इन पर गंदगी लगी होगी वो साफ़ हो जाएगी। साफ़ करने के बाद एक मिक्सर का छोटा जार ले लीजिए, उसमें इन दोनों चीज़ों को डाल लीजिए। डालने के बाद आपको लेना है खीरा। खीरे को छील के दो टुकड़े मैंने खीरे के लिए हैं और दो टुकड़े ही मैंने आलू के लिए हैं। दोनों को डाल के सारी चीज़ों को अच्छे से मिला के फाइन पेस्ट बना लेंगे। फाइन पेस्ट बनाने के बाद हम इसे छान लेंगे, क्योंकि हमें इसका चाहिए रस। और ये जो वेस्ट बच जाएगा ना, इसको भी आप यूज कर सकते हैं। इसमें आप थोड़ा सा बेसन या चावल का आटा डाल के इसे आप स्क्रब कर सकते हैं, जो आपके डेड सेल्स को दूर करेगा और स्किन में ग्लो लाएगा। तो इन सारी चीज़ों के बाद ये हमने रस निकाल लिया है। इसमें आपको लेना है एक चम्मच एलोवेरा जेल। तो मैंने एक चम्मच एलोवेरा जेल लिया है और ये मैंने मार्केट वाला ही लिया है। अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। एलोवेरा जेल आपकी स्किन को हील करेगा, आपके हाइड्रेट रखेगा, स्किन को दाग धब्बों को दूर करेगा। और इसमें मैंने आधा चम्मच के बराबर बादाम का तेल लिया है, जिससे कि हमारी स्किन थोड़ी सी ड्राई हो जाती है तो उसमें नमी बनी रहे। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद और हमारा ये सीरम बन के रेडी हो चुका है और इसे आपको एक स्प्रे बोतल में भर के फ्रीज में स्टोर करके रखना है। तो इस तरह के आपके पास कोई भी स्प्रे बोतल हो उसमें आप इसे भर लीजिए। इसको बिल्कुल भी बाहर नहीं रखना है, क्योंकि ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। और इस सीरम को आपको दिन में दो से तीन बार लगाना है। इसे लगाने के बाद आहा मज़ा ही आ जाएगा। जो गर्मी में ठंडा का एहसास लगेगा ना, तो आप खुद ही इसे बार बार लगाओगे।